इनसे समझने की कोशिश करेंगे किसकी कितनी तैयारी है। और ये जो samajwadi party और BJP के बीच में एक इधर एक उधर, एक उधर तो एक इधर ये चल रहा है, ये सारी चीजें क्या है? मैं सबसे पहले किशोर जी आप ही से पूछना चाहूंगा, मतलब samajwadi party ने BJP में डेंट लगाया तो अब BJP की बारी है, सूद समेत हिसाब लिया जा रहा है क्या?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी सेंध नहीं लगाई, भारतीय जनता पार्टी में खुद लोग आ रहे हैं।
अच्छा,
उनकी, उनका मन था कि जो हमारे जिनने हम लोगों ने टिकट नहीं दिया वो samajwadi party ज्वाइन कर रहे हैं, जिनके बेटे टिकट नहीं मिलता और जिन्हें खुद टिकट नहीं मिलता वो samajwadi party ज्वाइन कर रहे हैं।
हाँ, हम्म, हाँ,
ये बुझे हुए चिराग हैं, इनसे कोई फायदा नहीं होगा, नुकसान ही होगा।
हाँ, ये बुझे हुए चिराग हैं, Swami Prasad Maurya जैसे लोग बुझे हुए चिराग हैं।
बिल्कुल हार रहे हैं चुनाव, जनता के बीच जाके हार जाएंगे।
अच्छा, आज अपर्णा यादव आ रही हैं, अपर्णा यादव BJP में आ रही हैं, तो आपने सीधे मुलायम परिवार पर ही आपने सेंधमारी कर दी।
हाँ, जो अच्छे लोग हैं देखिए, ससुर भी उनके आ चुके हैं, उनकी बहू भी आ रही है, हरिओम यादव भी आ चुके हैं, उनकी बहू भी आ रही है।
हाँ, हरिओम यादव, तो इसलिए मैं कह रहा हूं, आप कह रहे हैं ससुर आ रहे हैं, तो मतलब मुलायम कुनबे में मुलायम परिवार में ही आपने सेंधमारी कर दी।
जिसे देश से प्यार होगा, जिसे अपने देश से प्यार होगा, नहीं वो तो खुद सब आएंगे, सब आएंगे वो।
सचिन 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 सचिन, मतलब आपने Swami Prasad Maurya को ले लिया, बाकी दो मंत्रियों को ले लिया, छह विधायकों को ले लिया, ये तो सीधे मुलायम परिवार पर ये सेंधमारी है।
नहीं नहीं, बताया जा रहा है ना कि
हाँ बोले बोले बोले।
बताया जा रहा है कि मतलब कि मौर्य जी आ गए, ठीक है, वो इतने दिग्गज नेता हैं, वो जब आ गए और रोशनलाल वर्मा जी आ गए हैं, मतलब कि वो कोई दिग्गज नेता नहीं है, ठीक है, अभी वो विधायक विधायक है इस समय थे, ठीक है, आपको पता है रोशनलाल वर्मा जी विधायक थे।
हाँ। हाँ। हम्म
उनके बेटे दो बार हार चुके हैं,
अरे तो
हम्म
उनके बेटे दो बार हार चुके हैं।
हम्म
हार चुके हैं।
अपनी अगर उनकी बेटी, अगर उनकी बेटी भारतीय जनता पार्टी की प्रत्याशी ना होती तो सुनिए, akhilesh yadav को भाई को नहीं हराती।
अच्छा ये बताइए, हारे नहीं है, हराया गया है, हराया गया है उन्हें, उन्हें हराया गया है उस जगह पे, पता है आपको,
उनकी बेटी akhilesh yadav के भाई को हरा के आई है, अगर भारतीय
हाँ,
तभी वो samajwadi party में आए हैं मौर्य जी, पता है आपके, इसीलिए
जनता पार्टी की प्रत्याशी ना होती तो।
कैसे हराया गया, किस सेटिंग से हराया गया है?
सेटिंग से ये हराया गया जो उनका प्रत्याशी थे, ठीक है, तो उन्हें पहले ही सारी सेटिंग हो जाती है, आपको खुद ही पता है हर प्रकार की, तो अपने आप ही आप समझ सकते हैं कि मौर्य जी क्यों आएंगे।
हाँ। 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 हाँ हाँ। चलिए मैं पूनम पांडे के पास आ रहा हूं, जो कि कांग्रेस के उम्मीदवार है यहां पर शाहजहांपुर सीट से। पूनम पांडे को टिकट दिया है प्रियंका गांधी ने। आपको याद होगा पूनम पांडे आशा वर्कर, आशा कार्यकर्ता, और इनकी तस्वीर जो है काफी चर्चित हुई थी। इन्होंने सीएम के खिलाफ प्रदर्शन किया था। इनका आरोप था कि पुलिस वाले ने इनकी पिटाई की और भी कई आशा कार्यकर्ताओं को, और लड़की हूं लड़ सकती हूं, और उसी के तहत प्रियंका गांधी ने इस बार पूनम पांडे को चुना है यहां से उम्मीदवार। कितनी तैयारी है?
मैं पूरी तैयारी के साथ आई हूँ।
हम्म,
जी हाँ।
पूरी तैयारी के साथ आई हैं।
जी।
शाहजहांपुर का समीकरण आप समझ रही हैं?
पूरी तरीके से समझ बूझ कर पूरी टीम के साथ मैं तैयारी करके आई हूँ।
हाँ, आपको उम्मीद थी कि इस बार टिकट मिलेगा आपको?
नहीं, मुझे कोई उम्मीद नहीं थी।
हाँ, आप पहले से संपर्क में थी क्या कांग्रेस के?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। जब मेरे साथ
अचानक से प्रियंका गांधी ने आपको चुन लिया कि आप यहां से लड़ो।
जी हाँ, इतना मेरे साथ अत्याचार हुआ, इतनी बर्बरता हुई।
हाँ।
एक आप से मैं कहना पूछना चाहूँगी कि क्या किसी को ये अधिकार नहीं है, मजदूर वर्ग को, लेबर वर्ग को, किसी को जो अपने हमारे ही द्वारा चुने गए हमारे सम्मानीय मंत्री जी, सम्मानीय मंत्री जी जो हैं, उनसे हमें अपने हक मांगने का अधिकार नहीं है क्या?
हाँ, थोड़ा माइक ऐसे करके नजदीक करके बोले। हाँ। हाँ। हाँ।
मैं उन्हीं से पूछना चाहती हूँ, क्या हम लोगों को अधिकार नहीं है? हमारे ही वोट से बने हुए हमारे सम्मानीय सीएम साहब हैं और हम उनसे अपना हक नहीं मांग सकते हैं।
हाँ। हाँ।
हमारी बहनें उनसे हक नहीं मांग सकती, हमारा लेबर वर्ग उनसे हक नहीं मांग सकता है, श्रमिक वर्ग हक नहीं मांग सकता है, कोई नहीं हक मांगने का अधिकारी नहीं है क्या?
चलिए चलिए दस।